So hello friends, welcome on my YouTube channel. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह हम जो एक्सटर्नल Rhythms होती हैं या एक्सटर्नल टोन्स होती हैं उनको कैसे अपने मोबाइल से पेन ड्राइव में कॉपी करके जो फिर हम उसको अपने keyboard में यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी लोगों की ये क्वेश्चन रहता है कि हमने टोन्स तो ले ली या टोन्स कहीं से हमने डाउनलोड कर ली या किसी से परचेज़ कर ली, लेकिन हम जो है इन टोन्स को अपने keyboard में कैसे डालें। मेरे से टोन्स लेने के या Rhythms लेने के बाद भी कई लोग इसलिए परेशान रहते हैं कि वो उन टोन्स को या उन Rhythms को अपने Casio keyboard में कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं वही बताऊंगा कैसे अपने मोबाइल के ज़रिए आप अपने जो ये Casio keyboard है उसमें इन टोन्स या Rhythms को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल के आइकन पर भी टैप कर दीजिएगा ताकि जितनी भी हमारी आने वाली न्यू वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, एक पेन ड्राइव लेनी है और पेन ड्राइव थोड़ी अच्छी क्वालिटी की लेना, बिल्कुल चीप क्वालिटी की मत लेना, हो सकता है वो आपके keyboard में जो है वो सपोर्ट ना करे। ठीक है, तो अच्छी क्वालिटी की एक पेन ड्राइव लेनी है। उसको क्या करना है कि सबसे पहले आपको उसमें से जो भी डेटा है आपका उसको कहीं और सेव करके उसको पूरा जो है एम्प्टी कर लेना और उसके बाद लगाना सबसे पहले अपने Casio keyboard में। Casio keyboard में लगाने के बाद आपको क्या करना है, उसको फॉर्मेट कर देना है। जब आप उसको फॉर्मेट कर देंगे तो उसमें कुछ फोल्डर्स जो हैं वो अपने आप Casio जो आपका keyboard है वो क्रिएट कर देगा। तो अगर आपको ये नहीं आता कि आपको कैसे फॉरवर्ड करना, सॉरी कैसे फॉर्मेट करना है, तो उसके लिए आपको जो है आई बटन में लिंक मिल जाएगा वीडियो का। मैंने इस पर एक पहले ही वीडियो बना रखी है कि कैसे आप अपने Casio keyboard से पेन ड्राइव को फॉर्मेट कर सकते हैं, तो आप उस वीडियो को भी देख लीजिएगा, आई बटन में आपको मिल जाएगा। और उसके बाद जब फॉर्मेट कर ले तब आपको जो है, अब मैं बताऊंगा वो वाले स्टेप जो है वो फॉलो करने हैं। सबसे पहले आपको जो है पेन ड्राइव लेनी है और पेन ड्राइव को किसी ओटीजी के सपोर्ट से जो है अपने मोबाइल में उसे लगा देना है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर लिखा आ गया था कि जो हमारी पेन ड्राइव है वो इसमें कनेक्ट हो गई है। आप यहाँ पर देखेंगे कि ये जो है हमारा यहाँ पर ये भी बना आ गया है। ठीक है, यहाँ पे ये जो है लिखा आ गया किंगस्टन यूएसबी ड्राइव। ठीक है, तो ये हमारे इसमें डल गई है पेन ड्राइव। और अब इसके बाद हमें क्या करना है, अब सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर एक फोल्डर दिखाता हूँ जो बना होगा। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं थर्ड नंबर का जो फोल्डर है म्यूज़िक डेटा, ये पूरा जो इसका नाम है वो म्यूज़िक डेटा है।
जो ये वाला जो फोल्डर है दोस्तों, ये आपके पेन ड्राइव में बनना बहुत ज़रूरी है। अगर ये आपके पेन ड्राइव में नहीं है तो आप इसमें कहीं भी जो है उसको डाल लीजिएगा, क्या कहते हैं डेटा जो भी आपका उसको डाल लीजिएगा, कोई सपोर्ट वगैरह इसमें कुछ नहीं होगा और वो बाद में एरर ही लिखा आएगा। हो सकता है कि आपकी पेन ड्राइव जो है वो इसमें सपोर्ट नहीं कर रही हो और इसी वजह से जो ये म्यूज़िक डेटा वाला जो फोल्डर है वो ना बन पा रहा हो, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे ये भी बताते हैं कि सर हमारे में तो ये म्यूज़िक डेटा वाला जो फोल्डर है वो बना ही नहीं। तो आपको क्या करना है कि मैंने जैसा बताया कि एक अच्छी क्वालिटी की पेन ड्राइव लेना, और मैंने जैसा कि इसे रिसेट किया, सॉरी फॉर्मेट किया और ये अपने आप ही जो है इसमें म्यूज़िक डेटा के नाम से जो फोल्डर है वो बन गया। तो ऐसा ही एक जो फोल्डर है आपके भी पेन ड्राइव में बन जाएगा। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ हम होम बटन पर जाते हैं और फिर हमें अपने फाइल मैनेजर में जाना है, वहाँ पर जहाँ पर हमने टोन्स को सेव की हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से सबसे पहले जाता हूँ अपने मेन स्टोरेज में और उसके बाद यहाँ पर ये Casio के नाम का फोल्डर है और Casio में आर, और आर में दोस्तों ये सारी जो है मेरे पास अभी फ़िलहाल Rhythms हैं। आपको Rhythms को आप जहाँ से भी आपने ली है जिप फोल्डर में कुछ भी, उसे अनजिप पहले ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ से कोई भी एक जो रिदम है वो मैं यहाँ से कॉपी करके अपने पेन ड्राइव में डाल लेता हूँ, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए मैं यहाँ से आ, कौन सी ये सब आ, लास्ट जो थर्ड है इसको कॉपी कर लेता हूँ, पुणे ढोल को, इसको मैंने यहाँ से कॉपी किया और यहाँ से आके मेरा जो ये यूएसबी स्टोरेज है इसमें मैंने आके, और जो ये म्यूज़िक डेटा वाला है आप देख रहे होंगे, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, ये जो है म्यूज़िक डेटा वाला जो है इसमें फोल्डर जो है इसमें मैं जो है इंस्टॉल इसको कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको अभी फ़िलहाल डाल देता हूँ इसमें और यहाँ पे ही हमने इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है। इतना बिल्कुल इजी स्टेप, यहाँ तक कोई किसी को दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। बस आ, जो शर्त है वो यही है कि जो हमें भी जो भी इसमें कॉपी करना है डेटा, वो म्यूज़िक जो ये देखिए मैं दोबारा आपको दिखा देता हूँ, जो यहाँ पर लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ म्यूज़िक डेटा, इस वाले ही फोल्डर में आपको जो है यहाँ पर ये से कॉपी करना है। यहाँ तक होने के बाद जो है हमारा ये पेन ड्राइव में जब डेटा आ गया तो ये हमारा जो काम है ये ख़त्म, ठीक है। यहाँ पर हम दोबारा एक बार और चेक कर लेते हैं बैक जाके, मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम मान लीजिए बैक चले गए और मान लीजिए ये हमारी पेन ड्राइव है इसमें, ठीक है। तो पेन ड्राइव में जाने के बाद हमने क्या किया है, म्यूज़िक डेटा वाले फोल्डर में देखा हमने, आपको दिख रही होगी यहाँ पर ये हमारी जो है जो रिदम थी हमारी वो आ गई है। एक चीज़ ज़रूरी दोस्तों ये भी है कि आप यहाँ पर ये भी ज़रूर देख लीजिएगा कि यहाँ पर ना इसका साइज़ भी लिखा आ रहा है, ये देखिए आप, ठीक है, nine point zero three K B. ये जितनी भी फाइल्स होती हैं के बी में ही होती हैं, ज़्यादा जो स्पेस है वो नहीं लेती, क्योंकि जो keyboard है उसमें ज़्यादा बड़ी फाइल्स नहीं इंस्टॉल हो सकती, इसलिए ठीक है ये के बी में ही होंगी। सॉरी दोस्तों, एक बार से मैं आपको फिर दोबारा से बता देता हूँ, अभी हुआ क्या कि जो टाइम हो रहा है अभी बारह बज के दो मिनट हो रहे हैं और रात में मैं जो इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और जैसे ही बारह बजे यहाँ पर पता नहीं क्या एकदम से किसी का मोहल्ले में किसी का बर्थडे होगा तो एकदम से डीजे वगैरह और पटाखे वटाखे एंजॉय वगैरह वो करने लगे, तो मैं भी एकदम से शौक हो गया, मैंने पता नहीं क्या हुआ। ठीक है, तो थोड़ा सा देखिए आप ब्लास्ट मतलब बॉम्ब वगैरह जो है प्लीज़ थोड़ा आ, जो नॉइस आ रही होगी बाहर से उसको मैनेज करके जो है वीडियो को हम आ, चालू रखते हैं, क्योंकि अब इनका तो पता नहीं कब तक इनकी पार्टी होती रहेगी। ठीक है, हमारी हाफ वीडियो जो है, हमारा जो आज का जो हम जो भी सीख रहे हैं वो हमारा हाफ कंप्लीट हो गया है, तो वीडियो को बीच में मैं रोक नहीं सकता। ठीक है, तो हम दोबारा से कंटिन्यू करते हैं। मैं आपको ये बता रहा था कि यहाँ पर जो है इसका जो ये है, जो यहाँ पर इसका साइज़ आ रहा है वो आना ज़रूरी है, और जो आपको ये पेस्ट करना है वो म्यूज़िक डेटा वाले फोल्डर में ही पेस्ट करना है। अब हम, मैं आगे का जो प्रोसेस है वो जल्दी से बता देता हूँ, इससे पहले कि और जो है नॉइज़ बढ़ने लगे। ठीक है, तो यहाँ से हमने इसको क्लोज़ कर दिया और यहाँ से हम इजेक्ट करके जो है अपने पेन ड्राइव को निकाल देते हैं। ठीक है, उसके बाद अब हम चलते हैं हमारे सिस्टम पे, Casio keyboard पे। तो दोस्तों अब हम आ गए हमारे keyboard की तरफ, और keyboard में क्या करना है, जो ये हमारी पेन ड्राइव थी जिसमें हमने डेटा जो है अभी कॉपी किया था, उसको हमें क्या करना है, सिंपली यहाँ पर इसको लगा देना है। ठीक है, तो मैंने इसको यहाँ पर लगा दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर फंक्शन बटन को प्रेस करना है और बैक साइड में जाके हमने क्या करना है, मीडिया में एंटर करना है। माउंटिंग करेगा, कभी-कभी ज़्यादा टाइम भी ले लेता है और कभी-कभी क्या करता है, कम कम टाइम भी ले लेता है। ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पर लोड लिखा आ जाएगा। लोड में क्या करना है, आपको एंटर करना है और यहाँ पर हमने जो है अभी Rhythm डाली है तो हम Rhythm में जाएंगे। नेक्स्ट करके हम Rhythm में गए और यहाँ पर हमने क्या किया, इसको एंटर कर लिया। ठीक है, मैं और पास से दिखा देता हूँ। एंटर करा और यहाँ पर जो है हमने यही वाली जो पुणे ढोल थी ये कॉपी की थी। अब क्या हुआ था, अभी लोगों के साथ क्या हो रहा है कि जैसे ही वो यहाँ से इसको मान लीजिए चलो यहाँ तक भी आए, फंक्शन दबाया, मीडिया में गए अंदर और यहाँ पे लोड पे एंटर करने के बाद क्या हो रहा है, जैसे इसके बाद या थोड़ा सा इसमें भी मान लीजिए Rhythms में भी अंदर गए और जैसे यहाँ पर इनको कोई टोन्स वगैरह मिली तो उसके बाद क्या हो रहा है, वो कहते हैं कि यहाँ पर ना एरर एरर डेटा करके कुछ लिखा जाता है। ठीक है, तो मतलब वो सपोर्ट नहीं करता। वो सपोर्ट जो है वो दोस्तों इसीलिए नहीं कर रहा है क्योंकि जो मैंने आपको फोल्डर बताया था म्यूजिक डेटा वाला, आप उसमें जो है उसको जो है पेस्ट नहीं कर रहे हैं, आप उसको कहीं और किसी फोल्डर में पेस्ट कर रहे हैं या डायरेक्ट जो है पेन ड्राइव में बिना किसी फोल्डर के सिर्फ पेन ड्राइव में उसको डाल दे रहे हैं। तो अगर आप ऐसा करोगे तो ये कभी भी जो है आपके इसमें जो है सपोर्ट वो नहीं करेगी। मैंने बहुत लोगों को जो है शॉर्ट वीडियो बना के भी भेजी है और इसीलिए आज मैं एक ये जो है पूरी एक इस पर वीडियो बना रहा हूँ ताकि जो है एक ही बार में आपकी जो सारी कन्फ्यूजन है निकल जाए। ठीक है, वही पेन ड्राइव है, सारी कुछ वही जैसे मैंने बताया, आप सेम टू सेम वही करिएगा करिएगा, हंड्रेड एंड वन परसेंट ही आपके में सपोर्ट करेगी। ठीक है, ये मैं गारंटी ले रहा हूँ।
बस पेन ड्राइव थोड़ा सही हो और जो बताए हैं मैंने आपको स्टेप्स वही आपको जो है फॉलो करने हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जाने के बाद क्या करना होता है, एंटर, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ, एंटर करना है यहाँ पर। और मान लीजिए एंटर करने के बाद क्या होगा, जो भी आपके जो जहाँ पर ये Rhythms वाला सेक्शन है, यूज़र Rhythms वाला, इसमें जहाँ भी जो नो डेटा करके जगह होगी, यानी कि जहाँ भी स्पेस खाली होगा, अभी मेरे में जो है थ्री सिक्सटी पे स्पेस जो है वो खाली है, तो ये क्या करेगा, ऑटोमेटिक ही वहाँ पर चला जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर एंटर कर देना है। ये जो यहाँ पर सिक्स नंबर है इस पर लिखा हुआ है एंटर, आपको ये प्रेस करना है, श्योर येस करना, कंप्लीट होगा, हो सकता है थोड़ा सा टाइम भी ले ले। कंप्लीट होने के बाद आपको बैक वहीं पे चला जाएगा और आपको क्या करना है, यहाँ से प्रेस करके जब यहाँ पे लाइट ब्लिंक होने लग जाए, यहाँ पर आप यूज़र रिदम में जाइएगा और अब हमें थ्री सिक्सटी पे हुई थी ना वो सेव, तो हम यहाँ पर थ्री सिक्सटी पे आ जाते हैं। ये देखिए, मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी एक बार ये करके देखी थी, क्या मेरे को लगा क्या पता सच में ही ना ये काम कर रहा हूँ, बट पहले भी जब मैंने करके देखी थी वीडियो बनाने से पहले तब भी कर रही थी, और अब जब वीडियो बना रहा हूँ तो अब मैंने अभी आपके सामने 360 पर जो है इसे पेस्ट किया था, तो ये 360 पर पेस्ट हो गई है और बिल्कुल ओरिजिनल है, ये नहीं है कि कोई फेक वीडियो है। लीजिए मैं प्ले भी करके दिखाता हूँ, प्ले हो रही है सब कुछ, ठीक है, सब कुछ है, बिल्कुल बिल्कुल ईजी मेथड है दोस्तों, ठीक है, सब कुछ चलेगा, वही है बिल्कुल सेम जो हमने कॉपी की थी सेम वही है, जो मैं आपको Rhythms देता हूँ, जो टोन्स देता हूँ, वही आपको इसी आ, इसी जो मैंने स्टेप्स बताए हैं आपको सेम इसी में जाके आपको जो प्रोसेस है वो फॉलो करना है और पक्का ये डेफिनेटली चलेगा। जो आपका जो एरर करके जो लिखा रहा था वो नहीं लिखा आएगा, ठीक है। बस शर्त यही है कि जो मैंने आपको स्टेप्स बताए हैं आपको वही फॉलो करने हैं। और उसके बाद जो ये यहाँ पर सेव करने वाला जो है, अगर आपको ये भी नहीं आता कि कैसे सेव करना है, कैसे हमारे पेन ड्राइव से keyboard में कोई डेटा सेव करना है या keyboard में कोई डेटा है उसको पेन ड्राइव में सेव करना है, तो इसके ऊपर भी मैंने एक प्रॉपर वीडियो बना रखी है और वो वीडियो जो है आपको आई बटन में मिल जाएगी, ठीक है। तो आप उस वीडियो को भी देख लीजिएगा, तो आपको पूरा पता चल जाएगा किस तरीके से इसमें इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो है हम वो डेटा करते हैं। तो ये थी दोस्तों एक छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने बताने की कोशिश की है कि कैसे आप अपने आ, कोई भी जो आप किसी से रिदम जो है वो लेते हो या टोन लेते हो और फिर परेशान रहते हो कि ये कॉपी नहीं हो रही है या क्यों नहीं हो रही है, तो क्यों नहीं हो रही थी उसका जो रीज़न था उसके पीछे वो मैंने आपको आज बता दिया है। I hope कि आपको ये समझ में आ जाएगा, ठीक है। और अगर आपको नहीं समझ में आता है तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा कि आपको कहाँ पर दिक्कत आ रही है, तो उस दिक्कत को भी मैं सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम पे क्या होता है कि मैं आ, मतलब मोस्टली टाइम एक्टिव रहता हूँ, क्योंकि बार-बार हम यूट्यूब के जो कमेंट्स होते हैं, हमारे यूट्यूब का जो चैट बॉक्स है उसको मैं बार-बार नहीं खोल पाता। लेकिन इंस्टाग्राम पे क्या होता है कि जैसे कोई कमेंट वगैरह करता तो उसका पिंग जो है वो मेरे को आ जाता है, तो मैं मोस्टली कोशिश करता हूँ। और कई लोगों ने जिन्होंने मुझे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट किया है, मैं उनका तभी के तभी मैंने रिप्लाई जो है वो किया है। और होता क्या है कि मैं भी आ, काम करता हूँ, ऑफिस में होता हूँ, तो कभी-कभी क्या है वो रिप्लाई करने में लेट हो जाता है, तो इसलिए मैंने अब ये जो है वीडियो बना दी है। I hope के आगे से अब आपको जो ये प्रॉब्लम है वो नहीं आएगी। इन प्रोसेस को फॉलो कीजिएगा तो बिल्कुल भी जो आपकी ये जो एरर वाला जो हो रही थी यहाँ पे मिस्टेक जो आप कर रहे थे, ये भी आपकी अब दूर हो जाएगी। ठीक है, तो दोस्तों ये थी कि आप कैसे अपने मोबाइल से जो है कॉपी करके इसमें की, keyboard में चीज़ें डाल सकते हो, जो भी आपको डालना है। ठीक है, तो ये उनके लिए हो गया जिनके पास मोबाइल था। अब जो है दोस्तों नेक्स्ट जो वीडियो होगी वो उसमें मैं ये बताऊंगा कि आप अपने लैपटॉप या पीसी से कैसे अपने keyboard को जो है कनेक्ट करके उसमें डेटा जो है ट्रांसफ़र कर सकते हैं। वो हम डेटा मैनेजर सॉफ्टवेयर के ज़रिए करेंगे। उसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि मैं आज इसी के बाद ही उस वीडियो को बनाता, बट मैंने बताया जैसे कि पहले ही किसी का बर्थडे है तो ज़्यादा पार्टी वार्टी हो रही है। ठीक है, तो मेरे को लगता है आगे फिर आपको जो है आवाज़ वगैरह क्लियर ना आए, तो उसको मैं इसके नेक्स्ट बाद ही एक और वीडियो बनाऊंगा। ठीक है, अगर ये बंद हो जाता है रात में तो अभी मैं जगा हुआ हूँ तीन चार बजे तक, तो देखेंगे आज अगर वो आज ही वीडियो रिकॉर्ड हो जाएगी तो आज ही उसको रिकॉर्ड कर देंगे। ठीक है, तो ये सब था दोस्तों इस वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो जो होगी मैंने आपको बताई दिया किस पर होगी, और अगर आप भी चाहते हैं कि कोई अलग से कोई टॉपिक हो उस पर वीडियो बने तो आप कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा, मैं उस पर भी एक जो है वीडियो बना दूंगा। और मुझसे कनेक्ट होने के लिए दोस्तों प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर दीजिए, क्योंकि मैंने इंस्टाग्राम पर जो है आपको बता दिया रीज़न के उसमें मैं आपके जो क्वेश्चंस होते हैं उनका जल्दी रिप्लाई कर देता हूँ। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, बहुत जल्दी मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।